ये सारी hybridization आपके पास wrong answers हैं इसमें ये hybridization नहीं है क्या है इसमें hybridization देखते हैं hybridization की बात करें तो hybridization actually mixing होती है atomic orbitals की जिसमें atomic orbitals आपस में मिलके new atomic orbitals बनाते हैं क्यों बनाते हैं ताके वो bonding में हिस्सा ले सकें नए atomic orbitals जो हैं वो असल में bond बनाने में help करते हैं organic और inorganic compounds में hybridization को कैसे find करते हैं इसके लिए एक बहुत important trick share करने जा रहा हूँ पहले बात करते हम inorganic compounds की और inorganic compounds में भी हम बात करेंगे सिर्फ normal compounds की यानि कि जिसमें कोई भी आपके पास transition element नहीं होगा वो आपके पास होंगे normal compounds कैसे hybridization निकालनी हैं आपने ये करना है कि normal compounds के जितने भी valence electron होंगे उनको आपने add करने हैं और add करने के बाद अगर valence electrons आपके पास lie कर रहे हैं आ सकती है इसे SP आ सकती है SP2, SP3, SP3D, SP3D2 और SP3D3 इसकी एक example लेते हैं, for example हमारे पास water है तो hydrogen में valence electron कितने होते हैं, 1, 2 से multiply कर दें oxygen में कितने होते हैं, 6, कितने आगे जी, 2 plus 6, 8 अब 8 किस में लाई कर रहे हैं, ये देखें, 2 से 8, किस से divide करेंगे, 2 से हाँजी 8 को divide कर दें, किस से, 2 से, क्या answer आएगा आपके पास, 4 अब 4 कहां बन रहा है, देखें count करें, 1S3P, होगे 4, उसका मतलब है इसमें कौन सी hybridization है आपके पास, SP3, हाँजी water के अंदर आपके पास SP3 hybridization होगी, और example लेते हैं, for example आपके पास है SNCL4, SN में कितने electron होते हैं, SN4 group से है, 4 electron होगी कलोरीन 7 group से है, 7 को multiply कर दें, 4 के साथ, कितना हुआ, 4 प्लस 28, 32 32 कहां आ रहा है, 8 से 56 में, किस से divide करेंगे, 8 से, 8, 4, 32 32, तो 4 क्या आगया हमारे पास, SP, SNCL4 में है हमारे पास, SP3 hybridization SNCL2 की बात करते हैं, SN में invalence electron कितने हैं, 4, कलोरीन में, 7, 2 से multiply कर देंगे, कितने होगे, 18, 18 कहां लाई कर रहा है, 8 से 56 में, तो 18 को divide कर देंगे, आप, किस से, 8 से, कितना आएगा, 216, remaining 2, तो 2 फिर like कर रहा है, हमारे पास, 2 से 8 में, इसको किस से divide करेंगे, 2 से, कितना answer आया, 1, तो इन दोनों को add कर लेना आपने, 2 प्लस 1, यानि कि यह जो आपके पास answer आएगा, 2 और 1, इसको आपने add कर लेना है, कितना बना आपके पास, 3, तो 3, यानि कि 1S होगा, और P2 होगे, तो आपके पास hybridization क्या आगी, SP2 hybridization, H3 यो पॉस्टी की example लेते हैं, कितने hydrogen में valence electron, 1, 3 से multiply कर दें, oxygen में कितने होते हैं valence, 6, और ये कम भी है, उसको भी minus करना है साथ, minus 1, तो यहां कितने होगे, 3 plus 6, minus 1, कितने होगे आपके पास, 8, 8 को किस से divide करेंगे, ये 2 से 8 में लाइग कर रहे हैं, 2 से divide कर दें, कितना हुआ, 4, तो 4, 1, S और 3, P, ये भी आपके पास SP3 hybridized है, PCL 5 की बात करते हैं, phosphorus में कितने valence electron होते हैं, 5, क्योंकि ये 5th group से है, chlorine में 7, क्योंकि 7th group से है, तो 7 होगे, multiply किस से करेंगे, 5 से, कितने होगे, 5 plus 35, 40, तो 40 कहां आ रहा है, 8 से 56 में, तो 40 को divide कर दें, 8 से, 8, 5, 40, तो 5 आगे, यानि कि SP3D आपके पास होगी इसमें hybridization, यानि 1S, 3P और 1D, POCL 3 की बात करते हैं, phosphorus में कितने होते हैं, valence electron आपके पास, 5, oxygen में, 6, कलोरीन में कितने होगे, 7 multiply, 3, कितने होगे, 11 plus 21, 32, तो 32 को divide कर दें किस से, 8 से, कितना answer आएगा आपके पास, 8, 4, 32, 32, इसका मतलब ये भी क्या होगा, आपके पास, SP3 hybridized होगा, ये जितनी example हमने ली हैं, इन examples में, हमने central atom की hybridization निकाली है, इसमें हमारे पास, जितनी भी examples हैं, उसमें central atom की hybridization आईए हमारे पास, ICL 7 की बात करते हैं, तो ICL 7 में, iodine हमारे पास जो है, ये central atom में, तो हमारे पास इसकी hybridization आएगी, निकालते हैं, क्या करते होते हैं, हम valence electron को add करते हैं, iodine 7, chlorine 7, multiply 7, कितना आगया, 7, plus 49, 56, तो 56 कहां लाई कर रहा है, 8 से 56 में, किस से divide करेंगे, 8 से, divide करते हैं इसको, 8 से, क्या answer आएगा हमारे पास, 756, तो 7, क्या बनाएगा हमारे पास, SP3, D3, hybridization, organic compound में hybridization की बात करें, तो organic compounds में, आपने क्या करना होता है, कि जो भी आपके पास, atom आपको दिया जाए, कि आप उसकी hybridization find करें, आपने उसमें दो चीज़ें देखने ही होती है, कि वो attach कितने atoms के साथ है, plus उसमें loan pair कितने है, दो चीज़ें आपने देखनी है, bonds नहीं देखने है, atoms देखने है, कि उसके साथ attach atoms कितने है, और उसके साथ loan pairs कितने है, कुछ examples देखते हैं, for example हमारे पास carbon है तो carbon में पहली चीज़ आपने क्या देख रही है कि कितने atoms के साथ attach है तो ये carbon एक इस carbon से attach है और इस carbon के साथ तो इसका मतलब है कि 2 atoms के साथ attach है और lone pair इसमें कितने हैं lone pair इसमें कोई भी नहीं है तो इसका क्या होगा 2 यानि कि ये SP hybridization है यहां देखते हैं nitrogen में nitrogen कितने के साथ attach है 2 hydrogen और यहां से 1 carbon यानि 2 ये hydrogen और यहां से 1 carbon भी आएगा तो 3 तो ये होगा प्लस add करते हैं इसमें क्या चीज़? lone pairs lone pair है इसमें? तो क्या आगए आपके पास answer? 4 तो 4 मतलब 1S और 3P तो ये हमारे पास होगा जी SP 3 hybridized इसकी बात करते हैं इसमें ये जो central carbon है आपके पास कितने atoms के साथ attach है? 1, 2, 3, 4 कितने atoms आगए आपके पास? 4 atoms lone pair है इसके अंदर कोई? नहीं जी lone pair नहीं है तो answer आगए 4 इसका क्या मतलब होगा? कि ये भी SP 3 hybridized होगा इसकी बात करते हैं इसमें देखें nitrogen इसकी hybridization निकालनी है आपने तो nitrogen कितने atoms के साथ attach है? मैं फिर बता रहा हूँ आपने bond count नहीं करने bond 3 हैं वो count नहीं करने आपने आपने ये देखना है कि कितने atoms के साथ attach है? तो nitrogen सिर्फ कार्बन के साथ attach है और उसका एक ही लोन पेर है क्या answer आया टू? तो टू क्या होगा? SP hybridized होगा यानि ये nitrogen जो है SP hybridized होगा यहां बात करें nitrogen की यहां nitrogen देखें एक AC के साथ attach है यहां भी एक C है यहां भी एक C है मतलब तीन atoms के साथ attach है और इसके पास कोई लोन पेर है? नहीं इसका मतलब है कि 3 answer में कौन सी hybridization होगी आपके पास? SP to hybridization अब बात करते हैं इसकी exception की exception ये कि कहां पर हम ये trick apply नहीं कर सकते जैसे inorganic में हमने बात की ती कि हम वो trick transition metals के लिए apply नहीं कर सकते तो यहां भी एक exception है कि आप इस trick को कहां पर इस्तमाल नहीं करेंगे बात कर रहे थे organic compound में hybridization की जिसके लिए हम एक trick यूज कर रहे थे trick में क्या था कि हमने उसमें attach atoms और loan pairs को किया था add और उसकी निकाली थी hybridization अब कुछ examples हैं इनकी hybridization चेक करते हैं सबसे पहले हम क्या चीज़ देखते होते हैं कि कितने atoms के साथ attach है और कितने loan pair हैं इस oxygen के लिए निकालते हैं oxygen कितने atoms के साथ है एक तो यानि कि हमारे पास क्या है दो हमारे पास carbon है तो लिख लेते हैं टू एटम्स के साथ ये attach है और इसमें loan pairs कितने हैं टू एड किया कितना आया फोर तो इसमें हमारे पास hybridization आगी SP थ्री hybridization इसमें देखते हैं nitrogen कितने atoms के साथ attach है तो hydrogen वन carbon कितने हो गए त्री loan pair कितने हैं वन एड करें क्या answer आया कि बात करते हैं इसमें हमारे पास oxygen की hybridization निकालते हैं कितने atoms के साथ attach है एक यहां पर carbon होगा R के लिए लाज़मी बात है और एक यह carbon दो atoms और loan pairs कितने होगे इसमें दो क्या answer आया 4 SP3 hybridized यहां पर बात करते हैं पाइरोल की बात करें अगर तो nitrogen कितने atoms के साथ attach है 1, 2, 3 3 atoms के साथ loan pair कितने है 1 क्या answer आया आपके पास 4 यानि SP3 hybridization यह सारी hybridization आपके पास wrong answers है इसमें यह hybridization नहीं है क्या है इसमें hybridization देखते हैं exception हमारी यह है कि जहां loan pair adjacent to pi bond होगा वहां जो भी hybridization होगी उसको एक P कम कर देना है आपने इस oxygen में देखते हैं इस oxygen में हमारे पास यह जो loan pair आपको नज़र आ रहा है यह loan pair इस pi bond के साथ conjugation में आ जाता है क्या हमारे पास exception है कि loan pair adjacent to pi bond यह loan pair और यह pi bond यह दूसरे के adjacent हैं तो यहां पर hybridization में आप P को एक कम कर देंगे तो यहां मारे पास actual hybridization होगी SP2 सेम यहां पर भी देखें आप कि यह loan pair जो है वो इस pi bond के साथ क्या है adjacent है यह इसके साथ resonance बना सकता है conjugation में आ सकता है तो यहां पर भी हम एक P कम कर देंगे यहां पर भी यानि amides में भी यह जो nitrogen है जो के conjugation में है किस के साथ pi bond के साथ इसकी hybridization होगी SP2 hybridization esters की बात करते हैं esters में भी आप देखें सेम हमारे पास कि यह जो हमारे पास loan pair है यह इस pi bond के साथ क्या है conjugation में आ सकता है तो यहां पर भी आपने इसकी जो hybridization है वो यह कम कर देनी है यहां भी actual hybridization जो है वो SP2 होगी पाइरोल में पाइरोल की बात करें सेम यहां पर भी यह जो आपके पास loan pair है यह इसके साथ भी और इसके साथ भी क्या है loan pair adjacent to pi bond है यहां पर भी hybridization आप क्या कर दें एक P कम कर दें SP2 यहां पर भी आपके पास actual hybridization जो आएगी वो SP2 आएगी यह यह आपके पास है actual hybridization यहां पर भी आपके पास